संसद के पाँच दिवसीय विशेष सत्र के दूसरे दिन आज गणेश चतुर्थी पर संसद की कार्रवाई नए भवन में होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पुराने भवन से संविधान लेकर पैदल नए भवन में प्रवेश करेंगे। सूत्रों ने बताया कि इस मौके को ऐतिहासिक बनाने के लिए सोमवार को अचानक बुलाई गई कैबिनेट की बैठक में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षण देने को हरी झंडी दे दी गई। हालाँकि सरकार की तरफ से किसी ने इसे लेकर आधिकारिक बयान नहीं दिया है। देश भर से हजारों महिलाओं को मंगलवार से तीन दिन तक संसद की कार्रवाई देखने के लिए आमंत्रित किया गया है। इससे महिला आरक्षण विधेयक आज ही पेश होने की संभावना व्यक्त की जा रही है। विधेयक राज्यसभा से पहले ही पारित किया जा चुका है। इस बार इसके लोकसभा से भी पारित होने की पूरी संभावना है, क्योंकि कांग्रेस सहित कई विपक्षी दल भी इसकी मांग कर रहे हैं। यदि ऐसा होता है तो अगली लोकसभा में महिलाओं की तिहाई संख्या नजर आएगी। संसद के विशेष सत्र में महिला आरक्षण का बड़ा दाव मोदी सरकार चलने जा रही है। सूत्रों के अनुसार मोदी कैबिनेट ने जो बिल मंजूर किया है वो 2010 में राज्यसभा से पारित बिल से अलग हो सकता है। मनमोहन सरकार के समय 2010 में संसदीय स्थायी समिति की समीक्षा के बाद बिल फिर राज्यसभा में आया और वहाँ से पास हुआ। समाजवादी पार्टी और राजद की समर्थन वापसी की धमकी के कारण विधेयक लोकसभा में नहीं लाया गया। सबसे पहले उन्नीस सौ छियानवे में एच डी देवेगौड़ा सरकार ये विधेयक लाई थी। सरकार अल्पमत में आने के कारण बात ठहर गई। वाजपेयी सरकार ने उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार दो, दो हज़ार तीन में भी इसे पास कराने की असफल कोशिश की थी।